आज की टुटोरियल में आपको बताऊंगा कि आप अपने लैप्टोप या पीसी की बूट स्पीड को कैसे इंक्रीज कर सकते हैं या फिर अपने लैप्टोप या पीसी के बूट टाइम या फिर शटडाउन टाइम को कम कर सकते हैं बहुत ही असानी से कमेंगा हाई अबरिवन मैं हूं हर्श्वरदन और आज के एपसोर में आपका स्वागत है आज की टुटोरियल में मैं आपको बताऊंगा क्या आप अपने PC या लेटोब की बूट स्पीड को कैसे इंक्रीस कर सकते हैं या फिर बूट टाइम और शट डाउन टाइम को कम कैसे कर सकते हैं अगर आपका लेटोब या फिर PC 30 30 seconds या उससे ज्यादा वक्त ले रहा है बूट करने के लिए या फिर शटडाउन करने में तो आप उसको कम कर सकते हैं कुछ सेटिंग को चेंज करके बहुत ही असानी से और आगे बढ़ने से पहले प्लीज इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब कर दें और बैल आइकन को भी दबाना ना भूले उससे इस चैनल के आप किसी भी वीडियो को मिस नहीं करेंगे तो इसके लिए आपको यहां पर सर्च में जाना होगा और टाइप करना होगा सिस्टम कन्फिग्रेशन और यह आ गया देखे ओप्शन इस पर हम क्लिक करेंगे और इस तरह का मेन्यू आपका ओपन हो जाएगा तो इसमें हमारे पास तीन ओप्शन है नॉर्मल स्टार्टप डियागनोस्टिक और सिलेक्टिव स्टार्टप और मॉस्ट प्रबबली यह सिलेक्टिव स्टार्टप पर ही आपका चेक हो रखा होगा आपको यहां पर किये क्यिस का क्लिक करतर और यहां पर टाइम आउट थरटी सेकंड धार इसको थैसे करते और फिर सरविसेज में से चार्विस सर्विस बहुँ कै Dalam ये बहुत इंपोर्टेंट सर्विसें हैं में और यहां पर स्टार्टप में आकर ओपन टास्क मेंसे पर जाएंगि और य यह सब enabled हैं, आप इसको disable कर सकते हैं, जो भी apps या फिर software आपको नहीं चाहिए, आप just उनको disable कर दें, तो इससे आपका जो boot time है वो कम लगे, और उसके लिए यहाँ पर disable के button को on कर दें, या press कर दें, फिर select करें, और फिर आप disable कर दें, आप सिर्फ अपने antivirus या फिर जो important software ह जो आप चाहते हैं, कि boot time पे ही start हो, वो आप check कर सकते हैं, जैसे कि advanced system care है, यह मैंने enable कर दिया है, और यह भी मैं चाहता हूँ, बाकियों को मैं disable कर देता हूँ, जल्दी से, और यह करने के बाद आपको तुबारा boot के option में आना है, और यहाँ पर जो advanced options हैं, उस पर click करना है आप देख सकते हैं, और फिर यहाँ पर आपके पास दो option है, number of processor इस पर check करेंगे, और यहाँ पर आपके PC में जितने भी maximum processor हैं वो show कर देगा, वो आपको maximum number यहाँ से select करना है, उसके बाद फिर आपको maximum memory पर select करना है, जितने भी maximum RAM PC को boot up या फिर shutdown करेंगे, तो उससे कि आ आपका boot time कम लगेगा, उसके बाद OK प्रेस कर दें, फिर यहाँ से apply भी कर सकते हैं, या फिर आप OK प्रेस कर दें, और यहाँ पर यह option पूछेगा, आपको restart now या फिर exit without restart, तो अभी मैं select करूँगा exit without restart, मैं इसको बाद में restart करूँगा, क्योंकि मैं ये tutorial बना रहा हूँ, तो आप कर सकते हैं, इसको देख सकते हैं, और आप अपने system को restart करेंगे, तो आपकी speed जरूर बूट होगी, या फिर बूट time जरूर कम होगा, so thank you so much, मुझे अमीद है, आज का tutorial आपको पसंद आया होगा, अगर पसंद आया है, तो hit the like button, नहीं पसंद आया है, तो hit the dislike button, फिर आप कुछ कहना चाते हैं, तो comment section में लिख सकते हैं, so thank you so much, bye bye, see you in the next episode, till then keep creating something new.